KCL Infra Projects का ये स्टॉक देखिए, एक रुपये फोर्टी नाइन पैसे के ऊपर अभी ये ट्रेड कर रहा है। तो देखिए यही स्टॉक थर्टी फोर रुपीज़ पर ट्रेड करता था दो हज़ार दस में। तो देखिए थर्टी फोर रुपीज़ के ऊपर दो हज़ार दस में ये स्टॉक था। उसके बाद लोअर सर्किट लगाते लगाते ये स्टॉक जीरो वाला बन चुका था, जीरो पॉइंट अस्सी पैसे से भी नीचे आ चुका था ये स्टॉक। उसके बाद ये स्टॉक सिर्फ तीन रुपये तक पहुंचा है, उससे ज़्यादा तक नहीं पहुंचा। और अब देखिए ये स्टॉक एक रुपये पे मिलता है। तो क्या इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करना सही है? मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर देखिए, ये वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए है, तो इस वीडियो के अंदर से आपको कुछ सीखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। यहाँ पर देखिए, जो स्टॉक ऊपर से गिरता है, मैं आपको बता देता हूँ, ऊपर से गिरता है इस तरीके से, वो स्टॉक फिर से मल्टीबैगर बनेगा उसकी कोई गारंटी नहीं है, अगर उसका फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग नहीं है तो। मैं आपको बता देता हूँ कि ये स्टॉक कहाँ पर था। प्राइस बढ़ी थी 2010 में, फिर तुरंत प्राइस गिरकर जीरो वाला स्टॉक बना था, वो भी कहाँ पर, मैं आपको बता दूँ तीस रुपये से ज़्यादा था, वो जीरो वाला हो गया था। तो यहाँ पर देखिए लोअर सर्किट लगाते लगाते स्टॉक नीचे आया है, धीरे धीरे नहीं आया। अगर धीरे धीरे आया होता तो इससे प्राइस नहीं गिरती। तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। यहाँ पर इसका वॉल्यूम देखिए पाँच लाख से ऊपर है वॉल्यूम, तो बाय सेल करने में अभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन आने वाले टाइम में अगर वॉल्यूम कम हो जाएगा उसके बाद सेल करने में प्रॉब्लम आएगी ही। तो यहाँ पर देखिए अभी मार्केट ओपन है तो ये बाय सेल क्वांटिटी आपको दिखाई देगी। यहाँ पर देखिए एक लाख क्वांटिटी का ऑर्डर पड़ा हुआ है, लेकिन एक रुपये चौवालीस पैसे पर। और इसका सेल ऑर्डर देखिए एक लाख से ऊपर है, एक रुपये फिफ्टी वन पैसा। तो देखिए स्टॉक ज़्यादा ऊपर ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ। अब इसका फंडामेंटल देखिए, आर ओ ई भले ही नेगेटिव नहीं है, लेकिन इसकी मार्केट कैप देखिए ट्वेंटी फोर करोड़ है। तो यहाँ पर मार्केट कैप ट्वेंटी फोर करोड़ है, ये बहुत ही कम है। इसके बाद देखिए ये स्टॉक ऊपर से नीचे आया है, मतलब कि तीस रुपये से एक रुपये पर आया है, तो ये स्टॉक ज़्यादा रिस्की बन जाता है। उसके बाद देखिए ये कंपनी कर्ज में है। अब यहाँ पर देखिए रेवेन्यू काफ़ी कम जनरेट करती है ये कंपनी। उसके बाद देखिए प्रॉफिट की बात, तो ये प्रॉफिट जो है ना के बराबर है। समझ लीजिए इस कंपनी के और भी खर्चे तो होंगे ही, एम्प्लॉयज़ के भी खर्चे होंगे, सैलरी सब कुछ तो होगा ही, तो ये प्रॉफिट बहुत ही कम है। देखा जाए तो एक करोड़ से ज़्यादा का यहाँ पर प्रॉफिट भी नहीं है ज़्यादा। इसके बाद देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत ही कम है। देखिए पिछले एक साल से तो प्रमोटर्स की होल्डिंग भी कम है। अब देखा जाए तो ये ट्वेंटी परसेंट की ही प्रमोटर्स की होल्डिंग है, लेकिन इसका फंडामेंटल उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। फिर भी अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो अपने रिस्क पर कर सकते हैं। मैं आपको नहीं कहूँगा कि इसको बाय कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे पेनी स्टॉक को कभी भी नहीं कहता कि इसको बाय कीजिए, क्योंकि मैं आपको लॉस करवाना नहीं चाहता। अगर ये स्टॉक यहाँ से बढ़ेगा तो कहाँ तक जाएगा, तो ये तीन रुपये तक जा सकता है, वो भी बहुत ही ज़्यादा रिस्क के साथ। ये स्टॉक दो रुपये तक जा सकता है, उससे ज़्यादा तो नहीं जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इन्वेस्टमेंट अपने रिस्क पर कीजिए, क्योंकि ऐसे पेनी स्टॉक बहुत ज़्यादा ही रिस्की होते हैं जो तीस रुपये से एक रुपये पर आए हैं और उसका फंडामेंटल भी उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है अब।